Good morning friends. Currency pre-market analysis पे आप सभी का स्वागत है. आज है आपका 28th of March 2024, Thursday and आज आपका last day of the financial year. Dollar index अभी है 104.33. ये एक trend line जो resistance है, इस resistance के अपर end पे time consolidated कर रहे हैं. Actually resistance में आने के बार, generally, अगर वो strong stiff resistance जोल है, तो sharp fall होते हैं. Just like यहां पे देखिए, आया and time pass नहीं किया, directly नीचे. उससे पहले भी आप देखोगे time pass नहीं है, उससे पहले भी देखोगे time pass नहीं है. But अपा झ के यहां पे पिछले चार, यांपे पिछले तीन चार दिनों से, when it is free, it is just consolidating at the resistance. This is a concern as far as the technical analysis is concerned. आपका RSI is also at 60, currently at 59.87, क्या concern है कि ऐसा ना हो, यह resistance को तोड़के ओपर के तरफ जने जाए, यह जो trendline resistance, so that is the aspect, तो उपर में अगर जाते भी है, तो आपका 105.00 is going to be the first resistance, then is your 106.00, So, यहाँ पी, यह first जब तक नीचे नहीं आते हैं, means we need to keep our alert के dollar index उपर जाने का भी higher possibilities, अभी आते हैं, आपका GBP dollar, GBP dollar currently at 1.2632, यह आपका Friday Monday का pullback के बाद, पिछले दो दिनों में यह consolidate रहे हैं, आज भी third day भी यही consolidations को रहे हैं, इसको अगर उपर के तरफ जाना है, तो आपका मंगलबार का जो हाई है, that means 1.2670, इसके हाई के उपर close देना पडेगा, जो अभी तक दीख नहीं रहा है, यहाँ पे basically, prices जो है, consolidate कर रहे हैं, RIS is also hovering around 40, currently at your 43.27, So, यहाँ पे और थोरा हमें alert देखना पड़ेगा, क्या यह मंगलबार का हाई कु ऊपर के तरफ तोड़ता है, या मंदे को मंदे का जो लो है वो नीचे के तरफ ब्रेक डाउन करते हैं क्या करते हैं यह हमें देखना पड़ेगा अभी आते हैं हमारा GBP INR currently it is at 105.23 यह आपका जो फ्राइडे का पीन बार है it's a crucial one यह इसके लोग के नीचे अगर क्लोज दे देते हैं इस GBP INR में एक शार्प फॉर्ड टूर्स 104.50 एंड 104.00 इस तरफ जाने का हायर प्रॉबेबिलिटीज है next आते हैं euro dollar, euro dollar यह भी यहीं पर consolidate कर रहे हैं similar to GBP dollar, Monday के pullback के बाद Tuesday को एक inverted pin word बनाया हुआ है और उसके बाद consolidate जब तक यह Tuesday का हाय को नहीं तोड़ते हैं या Monday के low के नीचे sustain नहीं करते हैं तब तक यह consolidation में जुन में रहेगा उसके बाद हमें देखना क्या यह जी, is it breaking above the Tuesday si or breaking down the low of the Monday's year, क्या होता है, what it is happening, just we need to check, then is coming euro iron, euro iron, there is a trend line support and the price is consolating just at the trend line support, so यहां पी थोरा सा प्रिष्टाइब निज विक नेसे तर प्रिष्टेश पर प्रिष्टाइब आपका 60 में रिस्टेंस लेकर नीचे आया हुआ है एंडे ट्रेंड लाइं के हलका सा नीचे है प्रिष्टेंस अदर चाहिए चीज जैसे ही यह आपका उनीस मार्श का लोके नीचे जाएगा तर फित एन प्रिष्टेंस था है नीचे जाएगा शो एक शाप्ट वाथ एक टीन फटिन फटीन फाइड फाइड यह से शाविड़ू ऑन जाकर वह पर हलका सा सैंग मैजर सेलि सब्सक्राइब लोफ 151.03 बट एगें पुल्बेक किया एंप्रोज देट 151.33 तो यह बियोजे एंड एमोफ का सब्सक्राइब इसके ओपर हमें मैं रखना है क्या यह इसली एलाव करते है 152 का जो रिस्टेंस लेवल उसके हाइब जाने के लिए एलाव करते हैं क्या करते है सब्सक्राइब लिए यह जो सपोर्ट लेवल है यहीं पर कॉंसलीडेट कर रहे हैं मिंस बाइन का कोई मिंस अभी सिगनल्स है नहीं डॉलर यहन में अगर सेलिंग आता है तो परस्वनेल यहां पर भी बाइन देखा जाएगा उसी का इतिजार है लेकिन अभी प्राइस से सब्सक्राइब कुछ चितिक में रहा है नेक्स्ट इस यह डॉलर केंडी डॉलर केंडी वही अपका अपर एंड अप्धा रिजिस्टेंस जोन इस यूर 1.36 में ही पे अंसलीडेट कर रहे हैं है तो हमें इस कॉंसलीडेशन से बाहर उपर के तर बाइदर साइड निकल ने यह चलेच से लिए यह और एंड एंड तर परहे हैं कि अडेशन से से मिलर्डेशन से टाल इस से इसमिलर्लर्le इस से अगीन वितन इस अन्सलिडिशन सूर अपन 565 50.2 इन एंड 0.6650 इसलेट इस कन इस निच्स पर एंड प्रिक एहीं इस इस आड यह वार साथ or on the lower side then and only then we can think about certain trend that move dollar cnh is currently 7.24 कलके कलका जो हाई था that means your 7.2580 उसी के आस पास है यहां पर basically PBOC is highly active to curtail the cnh depreciation we need to just see जब तक PBOC is highly active तो यह further depreciation महने का allow नहीं करेंगे but we need to check just for our dollar purpose अभी आते है आपका brand crude future currently it is at 86.237 यह जो resistance zone था now it is expected to act as a support zone this one means abhi यह pullback के बाद इसमें से support लेके उपर जाते हैं whether it is after the US support here and whether it is going acquired और breaking down उसनी का हमें इंते जारे और currently it is possibility so consolidation next is your US 10-year treasury which is at 4.214 so again you consolidate citra to a record you do it you stay to your treasury it is at 4.6 1 it is also consolidating and the same wise it is at 4060 in between the phone currently 50 so sideways consolidation within the range on the lower side 4.45 on the higher side 4.80 in this range it is expected to move till it is either side breaking out either on the higher side or that particular moment the type sideways both side there within the range movement now is $.e. currently it is at $.e. so here it is under control under control invisible heads are also active. price action . . . . . . . . इन्वर्टेट पिंवर्ट बनाया हुआ है यह इन्वर्टेट पिंवर्ट के लो के नीचे अगर से जाते हैं या यह आपका आप बोल सकते हैं 83.25 के नीचे अगर आज दे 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 तें डालार रूपी में एगेन एक शाद फॉल हम एकस्पेक्ट कर सकते हैं ट्वर्स अगर के लो के नीचे स्ट्रॉंग प्लोजिंग देते हैं और यह पर वही है सी नीच को हमें इस पंसिडर करना है डॉलर इंडेस को पंसिडर करना है इन्वीजबल हैं मिस वाच करना है अगर्डिंग एक वी नीटो प्लांट आवर्ट रेंट करेंसी प्री मर्केट आलशी अभी चले अशेकर था यह पेस्टेशन आप सभी तो नाइस ब्स या खोगा इपसो लाइकिजिए को नबिए यह ज़िए यह ज़िए और यह जिब्स वार्णी यह ज़िए एफ। नहीं टोस वाभी नज़िए ने टेफिड ज़िए न्युए देहाद बाई बाई